We want fair NEET examination, we want justice, hashtag re NEET 2021। देखिए गाइज, आप सभी हमारे स्टूडेंट्स जो NEET एग्जामिनेशन का पेपर लीक हुआ था, इनमें से फिर देखिए ये लोग गिरफ्तार हुए हैं। ये जांच का दायरा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। सो गाइज, पूरी तरह से आपको मैं बताता हूँ और री एग्जामिनेशन का अब होगा कंफर्म या नहीं, पूरा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सो चैनल में साथ सब बने रहे और वीडियो के साथ पूरा कंप्लीट कर ले। आज जो हमारे न्यू व्यूवर्स है उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले और सही जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिले। सभी neet के स्टूडेंट आप सब बेहतर होंगे उम्मीद करते हैं। देखिए NEET एग्जामिनेशन का जो री neet जो है वो कंफर्मेशन होगा, अब बहुत जल्द होगा। सो गाइज, आप लोग एक बस इतनी सी मेरा छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से कि आप सब यूनाइट रहे, क्योंकि सभी कुछ बच्चों यूनाइट होकर सुप्रीम कोर्ट में भी neet के री एग्जामिनेशन के लिए पीआईएल दाखिल कर लिया गया है। ये आपको इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया से नहीं, खास करके न्यूज़ चैनलों के माध्यम से भी ये मिल रहा है। तो अब ये सुप्रीम कोर्ट में ये केस अब ऑलरेडी फिर, क्योंकि पहले भेजा गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया था, कहा था कि गवर्नमेंट इसको देखे। लेकिन जिस तरह से पेपर के लीक बढ़ता जा रहा है, दायरा बढ़ता जा रहा है, अब आप देखिए कि एक NTA का एक जवाब जो आया है काफ़ी मतलब सोचने और हास्पद और सब है कि मुझे हंसी इस बात की आती है कि NTA वालों पर उनका यह कहना कि पेपर लीक सिर्फ एक लड़की के लिए हुआ है, तो सिर्फ बनारस, यूपी, लखनऊ, पटना और गोरखपुर में जो लोग अरेस्ट हुए हैं, क्या वो डेमो दे रहे थे कि पेपर लीक कैसे किया जाता है? ये सबसे बड़ी बात है। इसलिए NEET एग्जामिनेशन को हर हाल में, यानी कोशिश यही हम सबका डिमांड होना चाहिए, हम लोग अपनी तरफ से पूरा एफर्ट लगाएं कि NEET एग्ज़ाम को रिकंडक्ट कंडक्ट किया जाए, री एग्ज़ाम लिया जाए और सभी जगह।